हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। आज के इस लेक्चर में हम BPSC TRE PGT maths के लिए लेकर आए हैं NCERT से सेलेक्टेड प्रॉब्लम। ये इस सीरीज का पांचवा लेक्चर है और आज का टॉपिक है एरिया। एरिया से रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव सवाल हैं NCERT में, उन सबों का विस्तृत डिस्कशन आज के इस वीडियो लेक्चर में आप देखेंगे। कृपया एक बार शेयर कर दीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है आज के इस लेक्चर का, area lying in the first quadrant and bounded by the circle x square plus y square बराबर फोर एंड द लाइन x बराबर जीरो एंड एक्स बराबर टू इज. बात को समझिएगा, सवाल को आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सवाल बनाने में हम इसको हमको अगले पेज में जाना होगा, जरा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन तो एक बार बढ़िया से पढ़ लीजिए। कहा जाता है कि क्वेश्चन समझ लेना ही आधा जवाब दे देना होता है। यदि आप क्वेश्चन को समझ लेते हैं तो समझ लीजिए कि आधा जवाब मिल गया। क्वेश्चन है area lying in the first quadrant quadrant and bounded by the circle x square जोड़ वाई स्क्वायर बराबर फोर एंड द लाइन एक्स बराबर जीरो एंड एक्स बराबर टू। देखिए क्या होता है, एक्स स्क्वायर जोड़ वाई स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर एक सर्किल होता है जिसका सेंटर होता है ओरिजिन और रेडियस होता है ए। आपके पास दिया हुआ है एक्स स्क्वायर जोड़ वाई स्क्वायर बराबर फोर, अर्थात यह एक ऐसा सर्किल है जिसका सेंटर है ओरिजिन और रेडियस है टू। ये एक ऐसा सर्किल है जिसका सेंटर है ओरिजिन और रेडियस है टू। तो हमको निकालना है इसके फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया, लेकिन पूरे का नहीं, बल्कि लाइन x बराबर जीरो और x बराबर टू के बीच का। तो ये, ये आपका x तो जीरो यहाँ है ही, और रेडियस चूंकि टू है, x square plus y square बराबर फोर, इसका मतलब इसका रेडियस टू हुआ, तो टू यहाँ पर हुआ, तो x बराबर टू यानी ये लाइन गया, x बराबर टू ये लाइन गया, और ये x बराबर जीरो। तो इसके बीच का ये एरिया निकालना है आपको, ये एरिया जीरो और टू के बीच में। तो आप जानते हैं कि सर्किल का जो एरिया होता है वो होता है पाई इंटू आर स्क्वायर, और यहाँ आपका रेडियस है टू, तो पाई इंटू टू का स्क्वायर यानी फोर पाई स्क्वायर यूनिट। तो ये पूरा सर्किल का एरिया हुआ। और ये सर्किल जो है सिमेट्रिक होता है दोनों एक्सिस के, एक्स एक्सिस के भी और वाई एक्सिस के। जब एक्स का पावर दो मिल गया यानी इवन मिल गया तो ये वाई एक्सिस के सिमेट्रिक होगा। ये रूल है कि any figure is said to be symmetric about y axis If there exist even power of x. और अगर इवन पावर ऑफ वाई मिलता है तो ये एक्स एक्सिस के सिमेट्रिक होगा। आप यहाँ देख रहे हैं कि एक्स और वाई दोनों का पावर इवन है तो ये दोनों सिमेट्रिक होगा एक्सिस का। इसका मतलब जितना एरिया होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में उतना ही सेकंड में, उतना ही थर्ड में, उतना ही फोर्थ में। तो हमको निकालना है एरिया इन फर्स्ट क्वाड्रेंट बराबर हो जाएगा आपको चार से डिवाइड कर देंगे, आंसर हो जाएगा पाई स्क्वायर यूनिट, जो ऑप्शन है आपका ए, पाई स्क्वायर यूनिट। कोई ज़रूरत नहीं है इंटीग्रेट वगैरह करने का। अगर हाँ आपको बनाना ही है, इंटीग्रेट ही करना है, तो इंटीग्रेशन के लिए आपके आप क्या करेंगे भाई, इस कर्व को इंटीग्रेट करेंगे तो इसके नीचे जितना रीजन है उस सब एरिया मिल जाएगा। आप कैलकुलेट कीजिएगा, एरिया हो जाएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में जीरो से लेके कहाँ तक, टू तक, जीरो से टू तक, ये by d x, by d x. और बाई आप कैसे निकालेंगे, तो एक्स स्क्वायर जोड़ बाई स्क्वायर बराबर है फोर, इसका मतलब बाई स्क्वायर बराबर होगा फोर माइनस एक्स स्क्वायर, यानी बाई बराबर होगा under root four minus x square. तो इंटीग्रेशन कर दीजिएगा जीरो से two under root four minus x square d x, जो रिजल्ट आएगा वही आंसर होगा। वैसे आपको इतना दूर जाने की जरूरत नहीं है, ऑब्जेक्टिव सवाल है, आपको सिमेट्रिसिटी का यूज करते हुए, रिजल्ट का यूज करते हुए बना लेना चाहिए। उम्मीद है कि आप अच्छे से इसको समझ गए होंगे। चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, करा area of the region bounded by the curve y square is equals to four x and the line y is equals to three. एक पैराबोला है y square is equals to four x और एक लाइन है y is equals to three. इन दोनों से घिरा हुआ रीजन का एरिया आपको फाइंड करना है। कैसे फाइंड करेंगे एरिया, तो देखिएगा, पहले तो आप देखिए कि ये जो y square is equals to four x है, ये आपको एक पैराबोला है जो एक्स एक्सिस के सिमेट्रिक है। अभी बताए थे y का पावर इवन है तो ये एक्स एक्सिस के सिमेट्रिक होगा, तो ये बाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, ये आपका एक फिगर हो गया, ग्राफ हो गया, पैराबोला हो गया। और एक लाइन है y बराबर तीन, एक लाइन है y बराबर तीन, तो y बराबर तीन आपको इस तरह से ऊपर में कहीं मिलेगा, y बराबर तीन इस प्रकार से मिलेगा, या और ऊपर लेके जाइए तो हमको ये एरिया निकालना है, ये एरिया।
इसका मतलब क्या करेंगे, इस कर्व को इंटीग्रेट करेंगे, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से तीन तक, बाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में करेंगे तो आपका इसका एरिया मिलेगा। तो क्या मिल जाएगा एरिया। ये ध्यान देना है कि जिसको आप इंटीग्रेट करेंगे उसके अंडर का कर्व जो है, अंडर का पोर्शन जो है उसका एरिया मिल जाएगा, यानी नाम ही है एरिया अंडर कर्व। तो इसका निकालना है एरिया, तो ये हो जाएगा आपका जीरो से लेके तीन तक, जीरो से तीन तक। क्या इसको इंटीग्रेट करना है, एक्स किसके रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में। अगर एक्स एक्सिस से रीजन घिरता तो इंटीग्रेशन होता y d x, y axis के साथ है तो एक्स इंटू डी वाई। अब एक्स आप कैसे निकालेंगे, तो आपके पास दिया हुआ है y square is equals to four x, तो यहाँ से आप एक्स निकाल लेंगे तो आपको मिलेगा y square is equals to four, x is equals to हो गया वाई स्क्वायर अपॉन फोर। तो हमारे पास जो एरिया मिलेगा वो होगा जीरो से थ्री, एक्स को इंटीग्रेट करेंगे और एक्स हो जाएगा वाई स्क्वायर अपॉन फोर और डी बाई। अब आप कांस्टेंट वन बाई फोर जो है इसको बाहर निकाल दीजिए और इंटीग्रेशन कर दीजिए बाई स्क्वायर का, तो बाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन आपको मिलेगा बाई क्यूब बटा थ्री, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से थ्री तक, और ये वन बाई फोर आपको बाहर में था, तो एक बटा बारह बाहर निकाल दिए। ये देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व, और यहाँ मिल जाएगा आपको बाई क्यूब, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से थ्री तक, यानी one by twelve into y के जगह पर पहले अपर लिमिट रखेंगे थ्री, तो तीन तिहाई नौ तिहाई सत्ताईस माइनस जीरो, यानी ये हो जाएगा आपको ट्वेंटी सेवन अपॉन ट्वेल्व। तो नौ तिहाई सत्ताईस, चार तिहाई बारह, nine by four square unit आपका आंसर होगा। जो ऑप्शन क्या है, ऑप्शन है आपका बी नाइन अपॉन फोर। और ये थोड़ा अच्छा सवाल है, इसको आप एक बार देख के जाएंगे, थोड़ा बढ़िया सवाल है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, कह smaller area enclosed by the circle x square जोड़ वाई स्क्वायर बराबर four and the line x plus y बराबर टू is. आपको फाइंड करना है स्मॉलर एरिया जो x square plus y square बराबर फोर सर्किल और लाइन एक्स प्लस वाई बराबर टू से इनक्लोज होता है, यानी सर्किल और स्ट्रेट लाइन इन दोनों से इनक्लोज्ड होने वाले जो स्मॉलर पोर्शन है उसका एरिया निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, सवाल का स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में। चलिए इसके सॉल्यूशन को देखते हैं।
देखिए आपको दिया हुआ क्या था, एक सर्किल है x square plus y square is equals to four. तो आप जानते हैं कि ये सर्किल है जिसका सेंटर होगा ओरिजिन और रेडियस होगा टू, रेडियस हो जाएगा टू इस प्रकार से, यानी ये पॉइंट होगा जीरो जीरो और ये पॉइंट हो जाएगा टू कॉमा जीरो, ये तो जीरो जीरो हुआ। और एक लाइन है एक्स प्लस वाई बराबर टू, तो एक्स प्लस वाई बराबर टू का मतलब क्या हुआ, इस लाइन को अगर आप इंटरसेप्ट में लिखेंगे, इंटरसेप्ट फॉर्म में, तो आपको मिल जाएगा x upon two plus y upon two is equals to one. दोनों तरफ टू से डिवाइड करेंगे तो, तो एक्स इंटरसेप्ट हो जाएगा टू और वाई इंटरसेप्ट हो जाएगा टू। यानी जब लाइन का इक्वेशन होता है x upon a plus y upon b is equals to one, तो आप जानते हैं कि ये लाइन इंटरसेप्ट फॉर्म में होता है, जिसमें एक्स के नीचे जो होता है वो एक्स इंटरसेप्ट और वाई के नीचे जो होता है वो वाई इंटरसेप्ट। तो एक्स के नीचे हो गया आपका दो, यानी एक्स इंटरसेप्ट है दो, और वाई के नीचे भी है दो, यानी वाई इंटरसेप्ट हो गया दो, तो आपका स्ट्रेट लाइन हो गया ये। तो आपको क्या करना है, आपको निकालना है ये area, a smaller area bounded by circle and straight line. तो इंटीग्रेशन के चक्कर में नहीं रहिए, इंटीग्रेशन के चक्कर में रहेंगे तो आप पहले इसको इंटीग्रेट करेंगे जीरो से लेके दो तक, और फिर उसमें से घटाएंगे, इस लाइन को इंटीग्रेट करेंगे। उससे अच्छा है कि आप इसके रिजल्ट को यूज कीजिए। इस सर्किल का एरिया कितना होगा, सर्किल का एरिया पूरा कंप्लीट होगा पाई आर स्क्वायर, आर आपका रेडियस है टू, तो पाई इंटू टू का स्क्वायर यानी दो दूनी चार पाई, ये पूरा चार पाई सर्किल का एरिया हो गया। तो area of circle in first quadrant, area circle का देखिए इन फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होगा, चार से भाग दे देंगे, यानी सिर्फ क्या हो जाएगा पाई। और इस एक क्वाड्रेंट में जो सर्किल का एरिया बना उसमें से इस ट्रायंगल का एरिया को माइनस कर दीजिए, तो अपने आप ये निकल जाएगा। यानी इसको आप कह सकते हैं कि required area is equals to होगा, required area is equals to circle के एरिया में से माइनस कर दीजिए ट्रायंगल का एरिया। तो ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, one by two into base into altitude, base हो गया टू और अल्टीट्यूड हो गया टू, यानी मिल जाएगा pi minus two square unit, pi minus two square unit. और ये आपका आंसर था बी। पीछे जाकर देख लीजिए तो इसका राइट आंसर है आपका बी।
आंसर बी। अब हमको पीछे जाना होगा, पेज में दिखा ही देते हैं। आपका आंसर था आपको ये देखिए बी, पाई माइनस टू, ये आपका आंसर था पाई माइनस टू। समझ में आ गया होगा आपको अच्छे तरीके से। ये देखिए क्या हमने किया, आपको फिर से एक बार बता देते हैं। सर्किल का एरिया जानते हैं पाई आर स्क्वायर, उसमें फर्स्ट क्वाड्रेंट का एरिया निकाल लिया तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया हो गया सिर्फ पाई, और उसमें से ये ट्रायंगल का एरिया माइनस कर दिया, आंसर मिल गया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा area lying between the curves y square बराबर फोर एक्स एंड वाई बराबर टू एक्स इज. दो कर्व दिया हुआ है आपको, एक है बाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स और एक दिया हुआ है y is equals to two x. इन दोनों कर्व से जो रीजन बनता है उसका एरिया आपको निकालना है। तो पहले आप देखिए कि y square is equals to four x क्या है, तो y square is equals to four x ये एक पैराबोला है, y square is equals to four x ये एक पैराबोला है जो एक्स एक्सिस के सिमेट्रिक है। क्लियर है बात। और दूसरा लाइन है y बराबर टू एक्स, तो y बराबर टू एक्स एक स्ट्रेट लाइन है ऐसे जो ओरिजिन से पास करता है, y बराबर टू एक्स। तो आपको ये एरिया निकालना है ये। तो सबसे पहले आप निकालिए इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ये तो पता है कि जीरो है, ये पॉइंट क्या मिलेगा, ये पॉइंट क्या मिलेगा। तो इस पॉइंट को निकालने के लिए हम इस दोनों कर्व को सोल्व कर देते हैं। Y square is equals to है फोर एक्स और बाई के जगह पर रख दीजिए टू एक्स, तो टू एक्स का square is equals to four x, तो ये आपको मिल जाएगा टू टू जा फोर एक्स स्क्वायर और minus four x is equals to zero. अब आप फोर एक्स कॉमन ले लीजिए तो x minus one is equals to zero, four zero हो नहीं सकता तो एक्स होगा जीरो अथवा वन, यानी ये हो गया आपका वन। तो रिक्वायर्ड एरिया क्या होगा यही समझना है। एरिया क्या होगा आपका, तो एरिया होगा, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं जीरो से लेके वन तक, जीरो से वन तक, ये जो लाइन है ना, ये पैराबोला का जो लाइन है उसको इंटीग्रेट कर देते हैं, में से घटा देते हैं इस ट्रायंगल का एरिया, इस ट्रायंगल का एरिया घटा देते हैं, तो आपको यही एरिया निकालना है जो बच जाएगा। तो इस ट्रायंगल का एरिया क्या हो जाएगा, half into base into altitude. तो ये बेस आप जानते हैं कि बेस कितना है, वन है, और ये अल्टीट्यूड नहीं जानते हैं, तो अल्टीट्यूड में बाई का वैल्यू रख दीजिएगा। ये देखिए बाई स्क्वायर बराबर है फोर एक्स, एक्स का मान जब देंगे वन तो y square is equals to हो जाएगा फोर, यानी बाई इज इक्वल्स टू हो जाएगा प्लस माइनस टू, तो ये नीचे वाला माइनस टू ऊपर वाले टू, यानी इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा वन कॉमा टू। तो ये वन है तो ये टू है, तो इसका एरिया का ट्रायंगल क्या हो जाएगा, one by two into base into altitude हो गया।
अब इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, ये हो जाएगा जीरो से वन, वाई क्या है जाए तो देखिए बाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स है, तो बाई बराबर क्या होगा, यहाँ देखिए y square is equals to four x है, तो बाई इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, two into root x, square उधर स्क्वायर रूट में बदल जाएगा, तो two root x d x minus ये टू से टू कट जाएगा, यानी ये वन हो जाएगा। अब आप टू बाहर निकाल दीजिए, इंटीग्रेशन हो जाएगा जीरो से one root x d x, यानी एक्स के power one by two d x, और माइनस हो जाएगा वन। तो आपको मिल जाएगा ट्वाइस ऑफ एक्स के पावर वन बाई टू का इंटीग्रेशन एक्स का power three by two upon three by two, और ये कहाँ से कहाँ तक, जीरो से वन तक। अब माइनस ये वन आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल वाला ही था, ये ऊपर चला जाएगा तो मिल जाएगा two times of two by three into x का पावर थ्री बाई टू है, जिसमें एक्स के जगह पर पहले रखेंगे वन, बाद में रखेंगे जीरो माइनस वन, तो ये आपको मिल जाएगा टू टू जा four by three minus one, four by three minus one, यानी one by three, one by three, four by three minus one, जिसको फर्दर आप एक्सपेंड करेंगे तो मिल जाएगा वन अपॉन थ्री, तो आपका आंसर हो जाएगा वन अपॉन थ्री, ये आपका बी हो गया। दो सवाल इसमें आप खुद से बनाइएगा, उस क्वेश्चन को हम लोग दे देते हैं, या एक क्लास और लग ही जाएगा, इसमें भी चार और प्रॉब्लम बचे हुए हैं, तो हम चाहेंगे कि आज आप एरिया पूरा बना लीजिए, इसको देखते हुए आइडिया मिल गया होगा NCERT को। चार क्वेश्चन और इसमें बचा हुआ है ऑब्जेक्टिव के रूप में, इतना कर लेंगे ये सफिशियंट होगा। उम्मीद है कि आपको आज का ये लेक्चर काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो को अंत अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक तो किए ही होंगे, अच्छा खासा एक कमेंट भी लिखिएगा, हम लोगों का यही पारिश्रमिक है। आपके दिए हुए कमेंट्स से हम लोगों को बहुत ऊर्जा प्रदान होती है, मिलती है, वरना एक घंटा दो घंटा कौन इस सब में निकालने जाता है। कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं है कि इससे हम लोग चैनल को राइज करने में कुछ मदद मिले, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।